नमस्कार, आशा करता हूं कि आप लोग ठीक हो। The kashmir files, दोस्तों The kashmir files ने बॉलीवुड के सारे के सारे रिकॉर्ड को चकनाचूर कर दिया है और The kashmir files इस दशक की सबसे बड़ी पिक्चर बनने जा रही है। फ्राइडे को The kashmir files ने साढ़े तीन करोड़ का बिजनेस किया था, सैटरडे को साढ़े आठ करोड़ का बिजनेस किया था, संडे को पंद्रह करोड़ का बिजनेस किया था, मंडे को भी पंद्रह करोड़ का बिजनेस किया था और ट्यूसडे को दोस्तों ट्यूसडे को पिछले पांचों दिनों का रिकॉर्ड तोड़ते हुए इसने अट्ठारह करोड़ का बिजनेस किया है दोस्तों। जी हां, और कुल मिला के पांच दिनों में इस मूवी ने साठ करोड़ रुपए कमा ली है इंडियन बॉक्स ऑफिस पर और वर्ल्ड वाइड इस मूवी ने सड़सठ करोड़ का बिजनेस कर लिया है। बाकी सारी मूवी को पछाड़ते हुए मूवी नंबर वन बन चुकी है पूरे देश में। गंगूबाई का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, द बैटमैन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है तिरासी का और सूर्यवंशी का, हर कोई मूवी का रिकॉर्ड तोड़ते हुए ये मूवी आगे बढ़ती जा रही है और इस मूवी को रोकना अब असंभव हो गया है। देश जाग चुका है, लोग जाग चुके हैं और लोग इस मूवी को खुद प्रमोट कर रहे हैं। इस मूवी को कोई जरूरत नहीं है किसी बड़े शो की, चाहे वो कपिल शर्मा शो हो, चाहे वो कोई भी शो हो, क्योंकि इस मूवी को जनता प्रमोट कर रही है, जनता की पिक्चर है, जनता इस मूवी को देखना चाहती है। और The kashmir files movie के बारे में खुद इस देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने बोला है और कई सारे राज्यों में ये मूवी को टैक्स फ्री कर दिया गया है। जी हां, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, गोवा, त्रिपुरा और कर्नाटका, इन आठ राज्यों में The kashmir files को टैक्स फ्री कर दिया गया है। और हैरानी की बात तो यह है कि ये सारे के सारे राज्य बीजेपी के हैं, तो क्यों नहीं बाकी राज्य जो है, जो बाकी पार्टियों के अंडर आते हैं, वो इस मूवी को टैक्स फ्री क्यों नहीं कर रहे हैं? जिस मूवी ने इस देश के लोगों को सच्चाई दिखाई है, जिस मूवी ने इस देश के लोगों की आंखें खोली है, वो लोग जिनकी आंखों में सेक्युलरिज्म का पत्ता बना हुआ था, उन लोगों की आंखें खोली है इस पिक्चर ने। लोग थिएटर्स में रो रहे हैं। मेरे पास कई सारी फुटेजेस है जहां पे लोगों का दिल का दर्द बाहर झलक रहा है और वो लोगों को बता रहे हैं कि अभी भी वक्त है, संभल जाओ, वरना वो दिन दूर नहीं जब जो कश्मीर में हुआ वो बाकी सब राज्यों में भी होगा, अगर आंखें अभी नहीं खुली तो। रलिव गलीव चलिव, रलिव गलीव चलिव, कन्वर्ट डाई और रन, कन्वर्ट डाई और रन, ये वर्ड आपने सुने होंगे इस मूवी के अंदर। यही ये सच्चाई है, यही हुआ था कश्मीरी हिंदुओं के साथ, कश्मीरी पंडितों के साथ, यही हुआ था उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे में। देश आजाद था, संविधान था, कोर्ट था, पुलिस था, फिर भी कश्मीरी हिंदुओं को कश्मीर से भगा दिया गया, मार दिया गया, कत्लेआम मचा दिया गया, जला दिया गया, उनकी बहन बेटियों के साथ दुष्कर्म कर दिया गया। बतव रोच तोए बतिनेव तचान, बतव रोच तोए बतिनेव तचान, without Hindu man with Hindu women. ये सुनी होगी ना आपने लाइन उस पिक्चर में, ये सच है, ये सच्चाई है जो आपके सामने पिछले बत्तीस साल से कोई नहीं लेके आ पाया। बॉलीवुड में आज से पहले पिक्चर बनी नहीं, बनी क्या थी? शिकारा जैसी पिक्चर जहां पे प्रोपेगेंडा था। बनी क्या थी?
हैदर जैसी पिक्चर है जहां पे प्रोपेगेंडा था। जब एक ऐसी पिक्चर बन के आती है जिसमें सच्चाई दिखाई गई है, फैक्ट्स दिखाए गए हैं, उस पिक्चर को अभी तक कुछ लोग पचा नहीं पा रहे हैं, तभी इस मूवी की वो लोग रेटिंग गिराने में लगे हुए हैं, इस मूवी को बदनाम करने में लगे हुए हैं। अभी हाल ही में मैंने एक ट्वीट देखा गौहर खान का। गौहर खान भी एक बॉलीवुड की एक्ट्रेस है। उन्होंने एक ट्वीट किया, if you don't see the propaganda your soul is blind, deaf and dumb. तो इनको लगता है कि प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। तो मैं पूछना चाहता हूं इस चैनल के माध्यम से, जब हैदर जैसी पिक्चर रिलीज हुई थी तो उसमें क्या प्रोपेगेंडा नहीं था? जब शिकारा जैसी पिक्चर रिलीज हुई थी तब क्या उसमें प्रोपेगेंडा नहीं था? और बात कर रहे हैं कि आप अंधे हो, बहरे हो, गूंगे हो अगर आपको प्रोपेगेंडा नहीं दिख रहा है। अगर कश्मीरी पंडितों के, कश्मीरी हिंदुओं के हालात देखकर जो उन पर गुजरी है उसको देखकर भी आपका दिल नहीं पसीजा ना, तो इंसानियत आपके अंदर खत्म हो चुकी है। जो मूवी में दिखाया गया है ना, वो मात्र पचास परसेंट है जो हुआ था। इससे कई गुना ज्यादा टॉर्चर झेला है उन्होंने। हम और आप सिर्फ सोच सकते हैं, लेकिन महसूस उन लोगों ने किया है। उन लोगों ने महसूस किया है। खौफ क्या होता है, डर क्या होता है, दर्द क्या होता है, पीड़ा क्या होती है, अपनों से अलग होने का गम क्या होता है, वो कश्मीरी हिंदुओं ने सहा है। बॉलीवुड अभी तक इस मूवी को सपोर्ट नहीं कर रहा है। कोई भी बॉलीवुड का कलाकार आगे आके ये नहीं बोल रहा कि ये मूवी को देखो। कुछ गिने चुने लोग हैं जिनकी वो मैं अप्रिशिएट करता हूं, वो इस मूवी की तारीफ कर रहे हैं, वो इस मूवी को देखने के लिए बातें रख रहे हैं। इसी बीच एक गुजराती मूवी प्रेम प्रकरण ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है। उन्होंने अपनी मूवी की रिलीज डेट पोस्टपोन कर दी है ताकि लोग The kashmir files को देखें। ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। मैं उनके मेकर्स को हैट्स ऑफ करता हूं कि उन्होंने ये सही समझा कि इस वक्त सबसे बड़ी नीड है The kashmir files को पूरे देश के लोगों को दिखाना, ताकि देश के लोग जागे। दूसरी तरफ अभी कुछ दिनों बाद बच्चन पांडे रिलीज होने वाली है। अक्षय कुमार का एक ट्वीट आता है। अगर आप इस ट्वीट को देखोगे ना तो उसके अंदर बहुत सारे राज छुपे हुए हैं। अक्षय कुमार अनुपम खेर जी को ट्वीट करते हुए लिखते हैं, hearing absolutely incredible things about your performance in the Kashmir Files at the rate Anupam Kher, amazing to see the audience back to the cinemas in large numbers, hope to watch the film soon, जय अम्बे। तो अक्षय कुमार ने यह बोला है कि अनुपम खेर जी, मेरे को सुनने में आया कि आपकी एक्टिंग इस मूवी में बहुत अच्छी है। ये हम भी मानते हैं, पूरा देश मानता है कि अनुपम खेर जी की एक्टिंग इस पिक्चर में बेहतरीन है, उनको तो नेशनल अवार्ड मिलना चाहिए। साथ ही साथ मिथुन चक्रवर्ती जी की एक्टिंग भी काफी अच्छी है, पल्लवी जोशी की एक्टिंग बहुत अच्छी है, दर्शन कुमार की एक्टिंग बहुत अच्छी है और बाकी सब अन्य कलाकारों की भाषा सुमली की एक्टिंग बहुत अच्छी है, सभी अन्य कलाकारों की एक्टिंग बहुत अच्छी है। लेकिन अक्षय कुमार जी ने सिर्फ अनुपम खेर की तारीफ करते हुए बोला कि आपकी एक्टिंग इस मूवी में अच्छी है, उन्होंने ये नहीं बोला कि ये मूवी अच्छी है। आप मेरी बात को समझिए, अक्षय कुमार ने The Kashmir Files movie की तारीफ नहीं करी, उन्होंने अनुपम खेर जी की एक्टिंग की तारीफ करी है The kashmir files के अंदर। उन्होंने एक और बात बोली Hope amazing to see the audience back to cinemas in large numbers. अच्छा लग रहा है कि ऑडियंस थिएटर्स में आ रही है भारी मात्रा में, क्योंकि अक्षय कुमार जी की पिक्चर आने वाली है द बच्चन पांडे, तो उनको लग रहा है कि जो ऑडियंस The kashmir files देखने के लिए थिएटर में जा रही है भर भर के, पूरी फैमिली के साथ रैली निकाल के, उन्हें लग रहा है कि लोग उनकी मूवी बच्चन पांडे को भी इस तरीके से देखेंगे। लेकिन ये बहुत बड़ी गलतफहमी है। The kashmir files सिर्फ एक मूवी नहीं है, ये एक सच्चाई है, ये एक आईना है जो आपके सामने रखा गया है, पूरे देश के सामने रखा गया है। तो इसलिए लोग खुद से इस मूवी को देखने जा रहे हैं, किसी ने इस मूवी को प्रमोट नहीं किया। बॉलीवुड को लग रहा है कि Kashmir Files को लोग देख रहे हैं तो हमारी पिक्चरों को भी देखेंगे। <laughs> और बॉलीवुड के सो कॉल्ड स्टार्स आगे आके The kashmir files को प्रमोट करते तो लोग समझते कि जी हाँ, इन्होंने सच्चाई के लिए आवाज उठाई है। लेकिन नहीं, कोई भी बॉलीवुड का स्टार ने अभी तक खुल के ये नहीं बोला था Kashmir Files को देखिए। सिर्फ गिने चुने कुछ स्टार्स हैं उन्होंने बोला है। कोई बड़े सुपरस्टार जो अपने आपको बोलते हैं, जो बोलते हैं कि हमारे नाम से चलती है पिक्चरें, वो कोई भी आके इस मूवी के बारे में कुछ नहीं बोला, जो कि एक बहुत शेमफुल बात है, बहुत शेमफुल बात है कि आप कभी भी सत्य के लिए नहीं बोलते हो, कभी भी आप सच्चाई के लिए नहीं बोलते हो। सिर्फ अपनी मूवी को प्रमोट करने के लिए लोग आ जाते हैं कि उनकी मूवी चल जाए, बाकी और किसी चीज से मतलब नहीं है भाई सब, किसी चीज से मतलब नहीं है। जहां इस मूवी को हर किसी को प्रमोट करना चाहिए, हर किसी को देखना चाहिए, वहां ये बड़े-बड़े सो कॉल्ड सुपरस्टार्स जो खुद को समझते हैं उनमें से कोई आगे नहीं आया इस मूवी को प्रमोट करने के लिए। लेकिन हमें जरूरत भी नहीं है यार, किसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये पिक्चर ऑडियंस की है। इस मूवी को खुद प्रधानमंत्री जी प्रमोट कर रहे हैं, इस मूवी के लिए खुद प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं, और अब इस मूवी को आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि ये मूवी हिस्टोरिक है, ये मूवी फैक्ट है, ये मूवी आईना है। इस मूवी के बारे में जो मैं बोलूंगा उतना कम है। जब मैंने मूवी देखी थी ना, मतलब मैं उस चीज से बाहर ही नहीं निकल पा रहा हूं। वो सारे के सारे सीन मुझे याद आ रहे हैं, वो सारे के सारे वर्ड्स जो बोले गए थे वो सब मुझे याद आ रहे हैं, वो सारे के सारे एक्सप्रेशंस मुझे याद आ रहे हैं। वो दिमाग में घुस चुके हैं, वो निकल ही नहीं रहे। वो निक-, मैं चाहता हूं कि वो निकले भी ना, क्योंकि लोग क्या करते हैं, क्योंकि लोग सिर्फ देखते हैं, समझते नहीं हैं। तो समझदारी इसी में होगी कि जो मेकर्स हैं, जिनकी पिक्चरें आने वाली हैं, वो अपनी पिक्चर की रिलीज डेट को पोस्टपोन कर दे, क्योंकि इस वक्त सिर्फ एक ही लहर चल रही है, सिर्फ एक ही वेव चल रही है, The kashmir files की वेव। और जो भी इस वेव के सामने आ रहा है वो डूब जा रहा है। जो भी पिक्चर रिलीज हुई थी साथ में, उन सब की शोज को जो है घटा दिया गया है, सिर्फ The kashmir files के शोज को दिखाया जा रहा है। हाँ, अभी भी कुछ जगह है जहां पर The kashmir files की मूवी को नहीं दिखा रहे हैं जान पूछ के, ताकि लोग अवेयर ना हो जाए, लोगों की आंखें ना खुल जाए। अगर आपने ये मूवी अब तक नहीं देखी है तो आपसे अनुरोध है कि आप जाकर इस मूवी को जरूर देखें, अपनी फैमिली के साथ जाकर देखें, ताकि आपके भी आंखें खुले। और अगर आपने मूवी देख ली है तो प्लीज मुझे बताइए comment सेक्शन में कि आपको ये मूवी कैसी लगी। जो भी आपकी राय है वो मुझे जरूर दे। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग जो अभी तक सो रहे हैं वो भी जाग जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।